Welcome back to another QNA guys. आप लोगों के क्वेश्चंस और मेरे आंसर्स देखने के लिए मिलते हैं। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है करण ने, भाई ये बताओ कि iPhone रात को स्टैंड बाय पर होता है तब भी iPhone की बैटरी जो है वो इनकी ड्रेन होती रहती है, और यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि फाइंड माई को लोकेशन एक्सेस नहीं दे रखा, फिर भी एवरी नाइट दस परसेंट इनकी जो है बैटरी ड्रेन हो जाती है, तो क्या सोल्यूशन है इसका? तो देखो सोल्यूशन बहुत सिंपल सा है कि आपका जो है कुछ ना कुछ बैकग्राउंड में फोन में जरूर चलता होगा। सिर्फ ऐसा नहीं है कि लोकेशन एक्सेस से ही बैटरी ड्रेन होती है। अगर आपके ऐप्स चल रहे हैं, बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश ऑन है, व्हाट्सएप वगैरह का, जो इंस्टाग्राम वगैरह, बेसिकली जो आपकी हाई यूजेज एप्लीकेशंस हैं, जो आपकी सारी इंफॉर्मेशन you know use करती रहती है बैकग्राउंड में, उससे बैटरी ड्रेन हो सकती है। सिंपली आपको क्या करना है, मैं आपको एक बहुत बढ़िया सी चीज बताता हूं। आपने जो है अपना यहाँ पे कंट्रोल सेंटर को जो है ओपन कर लेना है और उसके बाद एयरप्लेन मोड को आप कर दो यहाँ पे ऑन। मतलब जो मैं पर्सनली करता हूँ, ऑब्वियसली जिन लोगों के लिए कभी कभी ऐसा होता है कि यार इमरजेंसी ना हो, किसी का फोन ना आ जाए, तो वो एक अलग बात है। बट यूजुअली जो है मैं अपना वाईफाई, मैसेजेस, मतलब you know mobile data, wifi सब ऑफ करके रखता हूँ, इवन ब्लूटूथ भी। तो ना तो इंटरनेट का एक्सेस होगा, ना बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश वगैरह होगा, तो सारी चीजें जो है इससे बंद हो जाती है और लोकेशन तो वैसे ही जो है वो ऑफ हो जाती है अगर मैं एयरप्लेन मोड पे ऑन कर दूं। तो ये जो एक डिफरेंस आता है और इससे मेरी बैटरी सिर्फ एक या दो परसेंट ड्रेन होती है मैक्सिमम लेवल पे, वरना मेरे को जो है 99 की हमेशा 99 देखने के लिए मिलती है। तो आप ये चीज जो है करंट ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है सुमन ने, भाई ये बताओ कि सेकंड हैंड या रिफर्बिश iPhone 13 Pro Max ले लूं, ग्रीन लाइन इशू क्या आएगा sir, please pick my question. देखो यार सेकंड हैंड हो या रिफर्बिश, आपको 13 Pro Max बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर आप नया लेते ना तो मे बी वारंटी में आपकी ग्रीन लाइन फिक्स हो जाती, बट अगर आप ये green line issue by chance आपके iPhone में आ गया ना तो आपको बहुत बड़ा फटका लग जाएगा। तो 13 Pro Max रिफर्बिश जो चाहे आपका कोई भी हो, you know second hand हो, बिल्कुल भी आपको जो लेने की जरूरत नहीं है। बेटर है आप उस प्राइस में कोई नया 14 ले लो या कुछ ले लो, Pro Max के साथ जो है इसमें you know मत जाना बिल्कुल भी। रूथलेस ने क्वेश्चन पूछा है यहाँ पे, hashtag ask Lakshay, Casegear का crystal clear case and Totem का clear MagSafe case, which is better, both same. तो देखो ये बात बिल्कुल सही है, दोनों यहाँ पे जो केसेस हैं वो बिल्कुल सिमिलर है। मैं यहाँ पे जो है ये Casegear का सुपर क्रिस्टल केस यूज कर रहा हूँ एंड I can मतलब चैलेंज, because मैंने दोनों ही ब्रांड्स को रिव्यू किया हुआ है, एक परसेंट का भी जो है दोनों में डिफरेंस नहीं है। दोनों ही जो है N fifty two strong magnets के साथ आते हैं, दोनों का बिल्ड, मटेरियल, बटन सब कुछ सेम है। हंड्रेड परसेंट मैं बोल सकता हूँ कि प्रोडक्ट सेम मेरे को दोनों का लगता है। बस एक डिफरेंस यहाँ पे ये आता है कि Casegear का जो है आपको प्राइस थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलता है, दोनों में वारंटी वगैरह सब कुछ सेम है। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको कम प्राइस का लेना है, मतलब एक ही चीज का प्राइस कम देना, वो बेटर मेरे हिसाब से जो है हो सकता है। तो आपको ये जो है मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप दोनों ब्रांड में से आपको जो पसंद है आप वो जो है परचेज कर सकते हो। उसके बाद हरजोत सिंह ने क्वेश्चन पूछा है, हेलो भाई मैं मलेशिया से इंडिया इस साल दिवाली पे आ रहा हूँ, इधर भी iPhone 15 Pro Max का प्राइस five five zero ninety six thousand के करीब है, अगर इधर खरीद के इंडिया में पाँच छह महीने चलाकर बेचने पर उसकी वैल्यू उतनी रहेगी या फिर उससे ज्यादा होगी या फिर उससे कम भी हो सकती है। तो इसको मैं अगर बेचना चाहूँ तो, तो देखो यहाँ पे सिंपल सी बात है हरजोत, आपका मॉडल कहीं का भी हो, जितना मर्जी सस्ता क्यों ना हो, पहली बात वो महंगा तो नहीं बिक सकता। ऐसा नहीं है कि आप 96 में लाओगे तो इंडिया में 120 में बेच दोगे, बिकॉज आजकल जो भी कस्टमर है वो बहुत ज्यादा स्मार्ट है। वो फोन लेने के टाइम पे चेक करता है कि ये यूएसए वेरिएंट, दुबई वेरिएंट है, किसी बाहर की कंट्री का वेरिएंट तो नहीं है। अगर इंडियन वेरिएंट है तभी एक लाख या एक लाख बीस हजार के you know amount देना सही रहता है, वरना अगर यूएसए वेरिएंट है तो इंसान पूछता है कि आपने 96 में लिया या एक लाख में लिया, तो आपकी वैल्यू जो है कम ही होने वाली है। बेचने या ना बेचने पे फर्क नहीं पड़ता। आप अगर बाहर से लोगे और इंडिया में बेचने की कोशिश करोगे तो आपको कोई भी फायदा नहीं है। एंड सेकेंडली, अगर आप बाहर फोन बेचकर इंडिया में परचेज करोगे तो आपको डेफिनेटली महंगा पड़ेगा। बाहर बेच के बाहर परचेज कर लेना वो आपके लिए जो एक बेटर डील हो सकती है। पुरुषोत्तम ने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है, 16 Pro and 16 Pro Max का एक्सपेक्टेड प्राइसिंग इन इंडिया। तो देखो यार, इस बार जो है प्राइसिंग आप लोगों को सेम देखने के लिए मिलेगी। लास्ट टाइम पे मतलब हम लोग नोटिस कर रहे हैं कि प्रो Pro Max इंक्रीज पे इंक्रीज होता जा रहा है इंडिया में। मतलब iPhone 15 pro max one lakh sixty thousand rupees बहुत ज्यादा अमाउंट है। तो मेरे हिसाब से इस बार जो है 16 Pro Pro Max में कोई भी आपको प्राइस इंक्रीज देखने के लिए नहीं मिलेगा। और जो नॉन रेगुलर सीरीज है बेसिकली 16 और 16 प्लस, वो आपको हर बार जो है सेम प्राइस की तरह मतलब 80,000 और 90,000 रिस्पेक्टिवली जो है देखने के लिए मिलेगी। बंसल प्रिंस ने क्वेश्चन पूछा है, what is the difference between iPhone 10 and iPhone 13 portrait mode. तो आपका क्वेश्चन बहुत ज्यादा लेजिट है, मतलब Portrait mode यार इसमें भी है उसमें भी है, तो डिफरेंस क्या आ जाता है? तो डिफरेंस सिर्फ इतना सा आता है यहाँ पे कि आपको जो है एक तो इन डेप्थ फोकस अच्छा देखने के लिए मिलता है और जो ब्लर वगैरह है वो बहुत ज्यादा बेटर हो जाता है because of the camera system जो हर साल apple अपग्रेड करता है। 10 के बाद 11 आया, 12 आया, 13 आया, तो जो तीन साल का कॉम्बिनेशन है कैमरा सिस्टम का, कैमरा अपग्रेड का, वो आप लोगों को जो है यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो डेफिनेटली iPhone 13 का Portrait mode काफी ज्यादा बेटर है। वासु ने एक क्वेश्चन पूछा है, इस इवेंट में मतलब कि जो अभी आपको इवेंट देखने के लिए मिलने वाला है मई में, उसमें क्या लॉन्च होगा? कोई स्मॉल एडिशन फोन भी लॉन्च कर सकते हैं क्या? तो I know आप फोन की अगर बात करो तो मे बी iPhone SE 4 आपके दिमाग में हो, तो नहीं, iPhone SE 4 जो 2025 में होगा और कोई भी फोन आपको इस रिलीज में देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर आप इवेंट देखोगे वहां पे आईपैड्स वगैरह दिख रहे हैं, तो बट ऑब्वियस सी बात है आपको आईपैड, apple पेंसिल वगैरह देखने के लिए मिलेगा, उसके अलावा कुछ भी नहीं। और आपको सितंबर में जो है आईफोन्स देखने के लिए मिलेंगे जो कि iPhone 16 होगा और iPhone SE 4 आपको जो है नेक्स्ट ईयर देखने के लिए मिलेगा। आरव ने एक क्वेश्चन पूछा है, hello after 17.4.1 phone is getting too much heat and battery health भी ड्रॉप हो रही है almost 4 to 5%, please reply. तो देखो यार 17.4.1 मतलब मैं इसमें कभी भी किसी सॉफ्टवेयर पे ऐसे ब्लेम नहीं डाल दूंगा कि 17.4.1 खराब है। ये कभी कभी डिफरेंट डिफरेंट रीजंस और डिफरेंट डिफरेंट पीपल की you know usage के ऊपर डिपेंड करता है। आप इंस्टाग्राम, यूट्यूब पूरा पूरा दिन सात सात घंटे अगर देख रहे हो, ऐसे ही किसी ने क्वेश्चन पूछा था और वो पूरा दिन बिग बॉस देखते रहते थे, तो ऑब्वियसली आप पूरा टाइम कंटेंट कंज्यूम कर रहे हो तो बैटरी जल्दी ड्रेन होगी होगी। तो ये टोटली डिपेंड करता है यहाँ पे आरव।
आपका अगर ऐसा है कि आप बिल्कुल भी यूज नहीं करते सिर्फ फोन और मैसेज के लिए, तो डेफिनेटली गलत बात है, आप सॉफ्टवेयर को जो है फिर से क्लीन इंस्टॉल कर सकते हो। बट जैसे एग्जाम्पल ले लीजिए, आप ऑलरेडी 42 45 डिग्रीज के टेम्परेचर में रहते हैं, आउटडोर्स में रहते हैं, तो फोन हीट करेगा यूज करने के टाइम पे, और अगर आप ज्यादा यूज करते हो तो बैटरी ड्रेन भी जो है आपकी होने वाली है। But yes, battery health drop नहीं होनी चाहिए। वो तभी होती है जब आपकी बैटरी जो है वो बहुत ज्यादा गर्म होती है, तो उसका इफेक्ट जो है आपके iphone की बैटरी पे पड़ सकता है। रियल अरबाज ने क्वेश्चन पूछा है, सर बीबीडी की सेल कब आ रही है 2024 की? तो देखो यार, मतलब दिवाली के आसपास ही आती है, दिवाली से थोड़ा पहले आती है। इस बार दिवाली जो है वो अराउंड नवंबर थर्ड की है जितना मैंने देखा था। तो आपको जो है अक्टूबर में बिग बिलियन डे सेल देखने के लिए मिल जाएगी, या तो इलेवेंथ अक्टूबर से नाइनटीन्थ अक्टूबर, मतलब जो ऐसे रहता है हर साल का, या थर्टीन्थ अक्टूबर से नाइनटीन्थ अक्टूबर, ऐसा कुछ आपको जो है देखने के लिए मिल सकता है, बिकॉज सितंबर में जो है आईफोन्स रिलीज होंगे। और आज का लास्ट क्वेश्चन, iOS 18 के top 3 features according to you. तो मेरे हिसाब से तीन टॉप फीचर्स जो हो सकते हैं। पहला है जनरेटिव एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो apple अभी गूगल के साथ मिलके, ओपन एआई के साथ मिलके जो है डिस्कशंस में है कि इसको और कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। अभी iOS 18 में आप लोगों को पता चलेगा। तो पहला बड़ा चेंज apple का खुद का एआई, मतलब चैट जीपीटी को बाय बाय बोलने का टाइम आ गया ओनली फॉर iPhone यूजर्स, और ये कमाल का एक जो है अपग्रेड होने वाला है। सेकंड चीज, apple डिजाइन चेंज कर रहा है। Design change includes control center change, apps change, ये सारी चीजें देखने के लिए मिलेंगी। तो ये जो है काफी ज्यादा कमाल की होने वाली है और एक रिफ्रेशिंग फील जो है iphone यूजर्स को आने वाली है। और थर्ड चीज मे बी इंडियंस के लिए ना हो, बट एक ये हो सकती है कि जो साइड लोडिंग ऑफ एप्स और ईयू जो भी 17 में फुल फ्लेज नहीं है, iOS 18 में आपको और बेटर देखने के लिए मिल सकता है, या फिर हो सकता है इंडियंस के लिए apple पे iOS 18 के साथ आ जाए। तो ये जो है कुछ तीन बड़ी चीजें हम लोगों को देखने के लिए मिल सकती है। वैसे तो मेरी आज की वीडियो, इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Take care, bye.